गुड मॉर्निंग व्यूर्ज आज हम पढ़ेंगे ग्लिम्सिज अफ इंटिया की समरी याने के भारत की जलकियां इंटरडक्शन इस पार्थ हमें बताता है बहुत कम जाने जाने वाले पहलू के बारे में इच ओफ गुवा कुर्ग आसाम जो के गुवा कुर्ग आसाम के बारे में बताए गए हैं गुवा इस नोन फॉर इस चर्चीज गुवा अपने गर्जग रहों के बारे में खल्शर संस्कृति म्यूजिक संगीद बीचीज समंद्री तर्ट एंड सीनिक ब्यूटी और सुंदर द्रिश्यों के बारे में के बारे में जाना जाता है बट एन इंपोर्टेंट रोल प्लेट बाए दा बेकर लेकिन एक महत्पूर्ण भुवेकर जो के बेकर के दुवारे निभाए जाती है इन अ ट्रेडिशनल गोवन विलेज एक पारम पर एक गोवा के गाउं में इस नोट रेली नोन टू दा आउसेड़ ये वाक़े में बाहर के लोगों को नहीं पता इसके बारे में सिमिलरली इसी तरह से दा ओथर प्रवर्ज इंफरमेशन अबाट कुर्ग ओथर हमें कुर्ग के बारे में जानकारी मोहया करवाता है इस वेल्टरिस पीपर यहां के बहादूर लोगों के बारे में और इस सीनिक ब्यूटी और यहां के सुन्दर दृशों के बारे में आसाम को चिनित किये जाता है उसके बारे में विस्तार से बताए जाता है उसकी विस्तार और बहुत बड़े-बड़े चाय के बगानों के लिए ठीक है जो कि यहाँ पर पाए जाते हैं दो आथर प्रोवेड्स थ्री यूनिक ग्लिम्सिस ऑफ इंडिया जो आथर हमें तीन अद्भूत भारत की जलकियां दिखाता है हर जगा के महत्तफ के बारे में बता कर वो हमें भारत की जलकियां दिखाता है तो सबसे पहला पार्ट है अब बेकर फ्रॉम गोवा ओके इसकी हम सम्मरी करेंगे सिरफ सम्मरी अथर हमें बताता है कि उसके जो भुजूर्ग हैं वो आज भी बहुत ही प्यार से सने से पुराने पॉर्टोगीज दिनों को याद करते हैं जब एक बेकर बहुत ही महत्तुपूंट रोल अदा किया करता था बेकर मतलब नान भाई बेकरने वाला and the loaves of bread और जो ब्रेट के जो रोटियां थी उसके जो टुकडे थे were apart and partial यानि कि अभिन हंग हुआ करती थी of the Portuguese bakeries Portuguese bakeries की यानि कि पूर्टोगीज भट्टियों का ये अभिन हंग हुआ करती थी जो ब्रेट थी ठीक है ना वो उनकी रोटियां दो पूर्टोगीज अर गॉन अब पूर्टोगीज जा चुके हैं इसलिए वहां उनके जो मिश्रन हैं और उनके जो सांचे हैं और उनकी जो भट्टियां वो आज भी वहां पर मौजूद हैं जो बेकर है वो आज भी चलत फिरत करता है कहां पर गॉवा की गाओं की कुछ गलियों में कैसे विद थर्ड एंड जिंगल आफिस ट्रेडिशनल बैंबू यानि के अपने पारम पर बास की धमकदा धमाकेदार और जंकार वाली आवास के साथ वो आज भी चलत फिरत करता है कहां पर गॉवा के गाओं की गलियों में इन दा मॉर्निंग कब सुभा में वें वोज जब वो बच्चा हुआ करता था दे बेकर वुड वुड वीजिट जो पेकर था वो गलियों में आया करता था ट्वाइस डेली हर रोज दो बार वंस इन दा मॉर्निंग एक तो बार सुभा को वें इस टार्टिशन इस सेलिंग मिशन जब अपने बेचने की परक वें वो जो बच्चे थे उसको जो जनकार वाली जो आवास थी बांस की जो जनकार वाली आवास थी वो बहुत ज़दा पसंद थी and ran to welcome him जो बच्चे थे उसका स्वागत करने के लिए वो दोड़े जाते थे they would run out for the sweet bread bangles मतलब वो मीठी bread bangles के लिए bread की बनी हुचे चूड दा बेकर्स बास्केट बेकर की टोकरी में से दा बेकर्स प्रेजेंटेड एन इंट्रस्टिंग साइट जो बेकर्स थे वो बहुत ही दिल्चस्प नजारा प्रस्तुत किया करते थे in the morning सुभा में carrying his huge basket जब वो अपने भारी और एक बड़ी टोकरी ले जाया करते थे of lobs य जाने के जो बांस की जो जनकार वाली आवास थी वो घर की अड़ों को बाहर ले आया करती थी and if the children flocked round the baker अगर बच्चे बेकर के आसफस भीड इकठी कर दिया करते थे जुन्ड बना लिया करते थे they were rebuked and pushed back उनको जिड़का जाता था और उनको पीछे दकिल दिया जाता लेकिन फिर भी जो भोज़ादा जिद्धी बच्चे थे वो किसी ना किसी तरह से जहांक लेते थे into the basket टोकरी के अंदर by climbing on a bench or the parapet bench पर चड़कर या फिर किसी दिवार या रेलिंग पर चड़कर वो basket में जहांक लिया करते थे marriage gifts had no meaning जो शादी के उपहरते उनका कोई मतलब नहीं था without sweet bread बिना मीठी bread के जिसको bowl के नाम से पुकारा जाता था thus the baker was a very important part इस तरह से जो baker था वो बहुत ही जादा महतपूर्ण हिस्सा था part of a village गाउं का एक बहुत महतपूर्ण हिस्सा था कौन? bigger the lady of the house was expected to prepare sandwiches जाने के घर की औरत से आशा की जाती थी के वो sandwiches बनाए at the time of her daughter's engagement अपनी बेटी की मंगने के अफसर पर during Christmas and other festive occasions जाने के Christmas के दोरान जाने के और दूसरे तेहारों के अफसर पर cakes and ball in house were essentials यानि के जो cakes थे और ball in house ये नाम है मिठाई का ये भोज़दा महतपूर्ण हुआ करते थे जरूरी हुआ करते थे the bread sellers of good old days यानि के उन पच्छे पुरानी दिनों के जो bread sellers थे always wore a single piece वो एक single piece पहना करेते थे long frog एक लंबी घगरी वाला कोड़दा कभाई जिसको हम कभाई के नाम से जानते हैं afterwards इसके बाद the bakers started wearing shirts and three quarters pants उसके बाद जो bakers जो उन्होंने shirts और एक तहाई pants जो थी हैं वो पहनना शुरू कर दी this address became synonymous with them so to such an extent यानि कि ये जो पोशाग थी उन bakers के साथ इतनी ऐसी प्राइबाची हो गई ऐसी समानारती हो गई इस हद तक हो गई that anyone who wears a half pant कि अगर कोई व्यक्ती भी अगर half pant पहनता है that reaches below the knees जो के घुटनों से नीचे तक पहुँचती है is called padair उसको padair के नाम से जाना जाता है the author further states that author हमें आगे बताता है that the baker would receive his payment बेकर जो तो आपने वो पैसे वसूल करता था for the supply of bakery goods अपने bakery के समान की को बेचने के लिए वो जो नगदी थी जो पैसे ते वो प्राप्त किया करता था कब at the end of the month महीने के आखिर में in the good old days अच्छे पुराने दिनों में bakery business was quite profitable जो bakery business था वो भूज़ा लाब देने वाला हुआ करता था and the bakers and their families were prosperous जो bakers थे और उनकी जो परिवार थे वो बहुती ज़़ादा सिम्रिद हुआ करती थी so any person who is roundish इसलिए कोई भी person कोई भी वक्ती जो कि roundish यानि कि जो मोटा हो and plum fish जो फूला हुआ हो is still compared to a baker आज भी उसकी थुलना एक बेकर से की जाती है I hope you understand thank you take care lecture and subscribe Good morning viewers आज का topic है कुर्ग ये कुर्ग ऐसा नजर आता है इसलिए जो राइटर इसको हैमली beauty कहता है ओके ये सारी places हैं घूमने वाली कुर्ग के अंदर now कुर्ग lying halfway between Mysore and the coastal town of Mangalore यानि के कुर्ग कहाँ पर स्थित है मैसूर और Mangalore का जो तटिये town है उसके बीच में is a small district with हैमली beauty ये एक छोटी सी district है जिसकी स्वरग्य सुंदरता है ठीक है दा ओथर डिस्क्राइब्स दिस ब्यूटिफू लैंड यानि की जो ऑथर है इस सुंदर भूमी का वर्णन करता है लैंड सिचुएटिड अमंग दा वेवी हिल्स एक ऐसी भूमी है जो के लुड़कती पहाड़ियों के बीच में स्थित है और यहां पर कौन कौन रहता है लड़ाकू यो धाओं की गर्विट जाती रहती है ब्यूटिफुल वीमिन सुंदर महलाएं वाइल्ड क्रेचर जाने के जंगली जानवर अब वाइल्ड क्रेचर में क्या क्या शामिल है इसको हम लॉरिस बोलते हैं एक तरह का जानवर है यह यह मकॉक बोलते हैं इसको यह किंग फिशर जो के डाइव करता है मच्छी पकड़ने के लिए इसको देखा जा सकता है महासीर इस फिश का नाम है महासीर ये फ्रेश वाटर में पाई जाती है कुर्ग के अंतर ही एक बहुत बड़ी तिबदन सैटिलमेंट्स जहां पर ये सारे मंक्स हम देख सकते हैं ठीक है ना अलग-अलग कपड़ों में जैसे रैड है यैलो है ये इनके सबसे बड़ी तिबद की सैटिलमेंट है वहाँ पर ठीक है ना बाईला कूपर में ठीक है इसके इलावा ये निसार गदामा है ये भी कूर्ग में है ठीक है इसके इलावा वहाँ पर छोटे-छोटे ट्रेल्स है ट्रेल्स मतलब पैदल चलने की जगा ठीक है कैनोपी कैनोपी मतलब बड़े बड़े जो पेड़ है उनका उनकी जो उनका जो शेल्टर है उनकी जुचाया है उसको बड़े-बड़े कैनोपी से हैं वहाँ पर जिसके नीचे बंगलोज बने हुए हैं ओके कुर्ग और कुड़ागू इस स्मॉलेस डिस्टिक अफ करनाटका कुर्ग या फिर कुड़ागू यह सबसे चोटी डिस्टिक है करनाटके में लेकिन मतलब कि करनाटका का यह सबसे चोटा जीला है इसके इसमें सदा बाहर जंगल है और यह अपनी मसालों के लिए और कॉफी क लिए जाना जाता है about thirty percent of the area of kurg is covered with यानि के kurg का लगभक 30 प्रतिशत हिस्सा किस से धका हुआ है evergreen forests यानि के सदा बार जंगलों से धका हुआ है monsoon bringing a lot of rain here यानि के monsoon में यहां पर बहुत जादा बारिश होती है the best time to visit kurg is between September and March यानि के kurg जाने का सबसे बढ़िया समय क्या है March से लेकर September के बीच में when the air is refreshing जब हावा ताजा होती है and weather is perfect और जो मौसम है वो सुहाब ना होता है the place teams with coffee states यानि के जो जगा है किस से भरी हुई है coffee ठीक है ना coffee से भरी हुई है यानि के coffee के बागात हैं वहां पर ठीक है and bungalows canopy by huge trees यानि के वहां पर बड़े बड़े colonial time के bungalows है ठीक है वह कहां से कैसे डखे हुए बड़े बेड़ों की छाया से वह डखे हुए है huge trees the kurkis are independent people जो kurkis होते हैं अनाश्रित व्यक्ति होते हैं it is believed that they are either Greek or Arabic in origin यह विश्वास किया जाता है कि या तो वह Greek या फिर वह Arabic वन्शज के हैं according to one story एक कहानी के अनुसार a part of Alexander's soldiers did not return यानिके Alexander की जो सेन का एक भाग है उसके कुछ सेनिक जो है वो वापस नहीं गए and chose to move to kurk in south और उन्होंने निडने क्या किया वो south की तरफ kurk में जाएंगे they married local girls and settled here उन्होंने उन लोकल जानिके जो स्थानिय लड़कियां उनसे शादी कर लिया and settled here और यहां पर वो बस गए since the martial temper of kurkis अब क्योंकि जो लड़ाकोई उधाओं है जो kurkis जो लड़ाकोई उधाओं है उनकी जो बरविरती है and a practice is followed by them during marriages and religious rights यानि के जो रिती रिवास वो अपने शादी ब्या में अपने functions में अपने धार में करमकाणों में use करते हैं जो रिती रिवास are quite distinct from those of the Hindus यानि के जो रिती रिवास हैं वो बिलकुल अलग है हिंदूों से यानि के जो मुक्षधारा हिंदू है उनके जो रस्म और रिवास हैं बिलकुल अलग है it shows that their origins are from the land of Alexander ये इस चीज़ को दिखाता है कि इनके जो वंशच है उनको जो वंशच है वो Arab का है कैसे क्योंकि the traditional dress of the people of kurk यानि कि जो kurk के लोग जो अपने पारम पर एक जो ड्रेस पहनते हैं वेशचुशा जो पहनते है और लॉंग ब्लैक ओट यानि कि जो kurqis होते हैं वो लंबा काला कूट पहनते हैं Tied with an embroidered waist belt जो के एक बड़ी कड़ाई की होई belt से बंदी होती है, देखो ये है ठीके न, ये है belt ठीके न, Called Kupia तो इसको क्या बोलते हैं हम Kupia, ये जो belt है न ये जो आपको नजर आ रही है इसे बोलते हम Kupia Clear, Called Kupia Address similar to the Kupia Worn by the Arabs अब ये जो ये वले ड्रैस है, ये इसे कुफिया बोलते है ये अरब के लोग पहनते है ठीके न, ये चीज इस चीज से मिलती जुलती है तो ये लोगों को मानना है कि शायद ये लोग, लोगों को जो वन्शच, वन्शच हैं जो वो अरब हैं Kurgis are very hospitable यानि कि जो कुर्गी से बहुत अच्छे महमान नवाज होते हैं ठीक है, यानि कि बहुत अच्छे मेजबान होते हैं और वेलरस रेस और बहादूर जाती है ये यानि कि जो जनरिल केरियपपः थे वो इंडियन आर्मी के सबसे पहले चीफ थे वो एक कुर्गी थे कुर्गी जोग लोग लेक लोटे ऐसे लोग हैं जिनकों इंडिया में सरकार ने ये अग्या दी है कि वो फायर आम्ज यानिकि गंज वगरा रख सकते हैं यानिके बिदा बिना लाइसेंस के ये लोग फायर आम्ज यानिकि गंज वगरा रख सकते हैं यानिकि इंडिया में सिरफ इन लोगों के पास ही ये अनुमती है रिवर कावेरी फ्लोस तो कुर्ग यानिकि कुर्ग में से कौन सी नदी पहती है कावेरी the district is rich in flora and fauna यानि कि जो जिला है वो अपनी हरी भरी वनस्पती के लिए मशूर है flora and fauna river rafting, canoing अब यह क्या है water sports होती है river rafting, canoing देखो इसे बोलते है river rafting इसे बोलते हैं canoing और इसे बोलते हैं rappelling यानि कि mountain में से इस रस्यों के सारे नीचे आना ठीक है and repelling are popular water sports यानि कि ये मुख्य water sports हैं कूर्ग में one can also enjoy rock climbing यानि कि हम rock climbing को भी enjoy कर सकते हैं उसका आनंद उठा सकते हैं and mountain hiking और mountain में भी चल सकते हैं mountain hiking when one reaches the top of Brahmgiri hills यानि कि जब कोई Brahmgiri hills के शिकर पर पहुंचता है one sees a panoramic view and walking over the rope bridge यानि कि वहां से एक बहुत बड़ा सुन्दर नजारा panoramic मतलब बहुत दूर तक सुन्दर नजारा नजार आता है walking over the rope bridge takes one to 64 acre और वहां पर एक rope bridge है यानि कि पुल है जो रसी का बना हुआ है अगर उसको पार करते हैं तो यह हमें कहां पर ले जाता है चोसट एकर के एक दीप में ले जाता है ठीक है न जिसको निसार गधामा बोलते हैं the largest buddhist tipton settlement is in Baila Coppa यानि कि जो बुद्धिश लोगों के सबसे बड़ी जो settlement है यानि कि सबसे बड़ी बस्ती है वो भी कूर्गी के अंदर ही है ओके अब मैं नेक्स्ट वीडियो में इसकी explanation आपको बताऊंगा clear, okay, thank you so much, have a nice time, take care, like, share and subscribe Good morning viewers, आज हम पढ़ेंगे tea from Assam, यह glimpses of India का तिसरा पार्ट है Let's get started Pranjol, a young boy from Assam, जो के Assam से है and Rajveer are classmates और Rajveer दोनों सहपार्टी है in a school in Delhi, Delhi के एक स्कूल में यानि के Pranjol जो है वो Assam से है और Rajveer दोनों सहपार्टी है दिल्ली के एक स्कूल में Pranjol's father is a manager of a tea garden in Assam Pranjol के जो पीता जी है वो Assam में एक चाय के बगान के manager है Rajveer is traveling to Assam along with Pranjol अब Rajveer Pranjol के साथ यात्रक करने वाला है Assam की to spend his summer holidays अपने गर्मियों की छुटियां बिताने के लिए with Pranjol's family Pranjol's की family के साथ उसके परिवार के साथ वो छुटियां बिताने कहां जा रहा है Assam में The train holds at a station अब जो train है station पर रुक जाती है A vendor shouts चाय गरम गरम चाय एक फेरी वाला चिलाता है चाय गरम गरम चाय The two boys order tea for themselves जो दो लड़के हैं वो चाय लेते हैं and enjoy spring it और इसकी चुसकी का अनंद लेते हैं Almost all the passengers in the compartment are enjoying hot tea यानि कि जो दूसरे यात्री हैं डब्बे के अंदर वो सारे तक्रीबन चाय का आनंद ले रहे हैं राजविर informs प्रांजोल राजविर प्रांजोल को बताता है That 80 crore cups of tea are consumed daily के लगभग 80 crore चाय के कप रोज खपत के जाते हैं आके पीए जाते हैं throughout the world पूरे संसार में As the train moves forward जैसे train आगे बढ़ती है राजविर is excited to see the magnificent scenic beauty राजविर उत्तेजित हो जाता है उस शांदार कुदरती सुनदरतों को देखकर Of the vast expense of the tea states यानि के चाय के बागात जो दूर दूर तक फैले हुएं उनके शांदार सुनदरतों को देखकर वो उत्तेजित हो जाता है At the back one can see dense hill forest यानि के उसकी जो background है वहाँ पर बड़ी बड़ी जंगली पहाड़ियां है And in front of the hills और जो पहाड़ियों उसके सामने There are vast stretches of tea bushes और उसके जो सामने है चाय के बहुत दूर तक विस्तरित चाय की जाड़ियां है राजविर is thrilled to see the tea garden अब राजविर जो है बहुत जादा रोमांचित हो जाता है चाय के बाल देखकर However, it is a routine site for pranjol हाला कि ये रोस का दृष्य है pranjol के लिए As he was born and brought up in these surroundings क्योंकि वो यहीं पर पैदा हुआ और यहां पर ही उसका पालन पोशन हुआ इस वातावर्ण में He tells Rajveer that Assam has the largest concentration of the tea plantations in the world वो राजविर को बताता कि आसाम में दुनिया के सबसे बड़े चाय के बागान है Rajveer also tells pranjol that Rajveer जो है pranjol को ये भी बताता है He has read a great deal about tea कि उसने चाय के बारे में बहुत कुछ पढ़ा है And knows about a few legends और वो कुछ कहानियों के बारे में भी जानता है Regarding the origin of tea Tea की उत्पत्ती के बारे में जो है One story is about a Chinese emperor एक तो कहानी चायना के समराट के बारे में है Who always used to drink boiled water जो हमेशा उबला हुआ पानी पीता था Once a few leaves of the twigs burning underneath the water एक बार क्या हुआ कुछ पत्ते जो तहनी में जल रहे थे Fell into it उस बरतन में गिर गए The emperor found the flavor delicious जो समराट है उसको जो पानी का स्वादे और भोज़ा था अच्छा लगा मनमोहक लगा And its leaves got the name tea और इसके पत्तो का नाम चाय के पत्तियां पढ़ गया राजवीर ओलसो टेल्स आफ एं इंडियन लेजेंट अब राजवीर जो है एक भारती कहानी के बारे में बताता है About बौदी धर्मा जो कि बौदी धर्मा के बारे में है जो कि अब बुद्धिष्ट था Ascetic एक बुद्धिष्ट मंक था भिक्षू था Who was troubled with sleep during meditation जिसको ध्यान लगाते समय नीन बहुत सताती थी So he cut off his eyelids इसलिए उसने अपने पलकों को काट लिया And 10 tea plants grew out of those lids और वहां से 10 चाय के जो पोदे थे वो drinking the leaves of these plants यानि कि इस पत्तो के इस पोदे के पत्तो को पी कर When put in hot water जो इनको गर्म पानी में डाला जाता है Kept a person awake एक व्यक्ति को जगा कर रखते हैं Tea was drunk in China for the first time यानि कि चायना में जो चाय थी पहली बार कपी गई Around 2700 BC 2700 BC के लगबग पी गई राजविर further adds that राजविर आगर बताता है That चाय चीनी एक्सेटरा और चाइनीज वर्ट यानि कि जो चाय है चीनी है ये क्या है चाइनीज शब्द है And stand for tea और इनका मतलब चाय होता है Tea was introduced to the Europeans in the 16th century यानि कि सोल्वी शताब्दी में Europeans को चाय के बारे में बजाए के एक पेपदारत की The train halted at Mariani Junction जो train ने Mariani Junction पर रुख गई The boys collected their baggage and got down to the crowded platform लड़कों ने अपना समानी टकठा किया और उस भीड़वरे platform पर उतर गई Pranjool's parents were there to receive them अब जो Pranjool के जो माता पीते थे वों वहाँ पर उनका इंतजार करे थे धकिया बाड़ी अब वो धकिया बाड़ी की तरफ चल पड़े The tea garden जो tea garden है managed by Pranjool's father जो कि Pranjool's के पिता के द्वारा संचालित किया जाता है After an hours drive, एक घंटे के ड्राइव के बाग They entered the state वो उस शेतर में, चाई के शेतर में दाखिल हुए टी प्लकर्स चाय के पत्तियां तोड़ने वाली केरिंग बैंबू बास की रॉंदियर बैंक्स जोनों ने अपनी पीट पर बास की टोकिया लटकाई हुए थी वार प्लकिंग फ्रेशली अस्पराड़ वे टी लीव्स वो ताजी अंकूरित हुई जो पत्तियां थी वो तोड़ रही थी राजविर आग्स प्राणजोल स्वादर राजविर ने प्राणजोल की पिताजी से पूछा मिस्टर बैरुवा इफ इट वर दा सेकेंड फलज क्या ये अंकूरित पत्तियों का दूसरा सीजन है दूसरा मौसम है और स्प्राणजोल पिरिड यानि कि उसने पहुचे किया ये दूसरा सीजन है तो जो मिस्टर बैरुवा थी उसके जो पिताजी बहुत खुश दिए उन्होंने कहा राजविर से कि शायद वो अपना ग्रह कारे पहले से करके आया है यानि कि उसने पहले ही बहुत सारी इंफर्मेशन जो है वो ग्यादर की है इकठी की है ठीक है I hope you understand टेक कियर हाब अना इस टाएं